So hello friends, my name is Rahul Tiwari and it's my YouTube channel technical Rahul. तो दोस्तों यहाँ पर कल मैंने आपको बताया था कि टेक्नो अपना एक नया smartphone बहुत जल्दी लॉन्च करने वाला है इंडिया में, और बेसिकली मैंने आपको बताया था कि आज ही वो smartphone लॉन्च होने वाले हैं जो कि टेक्नो का पहला पॉपअप सेल्फी कैमरा वाला smartphone होगा सबसे कम प्राइस रेंज में। यहाँ पर दोस्तों अगर बात करता हूँ उस smartphone की, तो जो smartphone था वो था टेक्नो का camon 15, और यहाँ पर वो smartphone लॉन्च हो चुका है फाइनली इंडिया में। और यहाँ पर हैरानी की बात यह है कि टेक्नो ने एक नहीं बल्कि दो दो smartphone आज यहाँ पर अपने बजट सीरीज के लॉन्च कर दिए हैं इंडिया में। और जो दोनों smartphone हैं उन दोनों smartphone में आपको 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा पीछे की साइड देखने के लिए मिलता है। अब क्या कुछ डिटेल है इन दोनों smartphone की। पहला तो पॉपअप सेल्फी कैमरा वाला smartphone है जो कि है टेक्नो का camon 15 pro। दो नाम से smartphone लॉन्च हो गए हैं। जो टेक्नो का camon 15 है वो पंच होल डिस्प्ले के साथ में यहाँ पर आता है, और यहाँ पर जो टेक्नो का camon 15 है, 15 pro है, वो यहाँ पर एक पॉपअप सेल्फी कैमरा के साथ में आता है। अब यहाँ पर जो टेक्नो का camon 15 है इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो कल हमारे चैनल पे यहाँ पर आएगी इस smartphone के रिव्यू के बारे में। इसके साथ अगर बात करता हूँ यहाँ पर टेक्नो के camon 15 pro के बारे में, जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताया था, तो मैंने सोचा कि इस वीडियो को पहले यहाँ पर डालना चाहिए जो कि टेक्नो के पहले पॉपअप सेल्फी कैमरा वाले smartphone की है, जो क्योंकि काफ़ी सारे लोग यहाँ पर वेट भी कर रहे थे और काफ़ी सारे कमेंट्स भी यहाँ पर इस smartphone के बारे में आ रहे थे। तो यहाँ पर वन बाई वन टेक्नो के camon 15 pro के सभी फीचर्स के बारे में बात करता हूँ, और लास्ट में हम बात करेंगे यहाँ पर इस smartphone की प्राइस के बारे में कि आखिर किस प्राइसिंग पे जो smartphone है वो यहाँ पर लॉन्च हुआ है आज इंडिया में। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले बात करता हूँ अगर मैं यहाँ पर टेक्नो के camon 15 pro के डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पर आपको एक 6.55 इंचेस का फुल HD display आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। जो डिस्प्ले इस बार दिया गया है वो एक बड़ा डिस्प्ले है टेक्नो की तरफ से, और इसमें आपको एक पॉपअप सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलता है। इसलिए जो बेजल्स आपको देखने के लिए मिलेंगे वो काफ़ी ज़्यादा थिन देखने के लिए मिलेंगे, और जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है smartphone का वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हाई है। इसके साथ साथ अगर बात करता हूँ यहाँ पर इस smartphone की और भी फीचर्स की, बात करता हूँ यहाँ पर कैमरे की, जो कि हाईलाइटिंग फीचर है। तो पीछे की साइड अगर कैमरे की बात करता हूं तो 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा पीछे की साइड आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि यहां पर मेन सेंसर दिया गया है 48 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरे की बात करता हूं तो एक 32 मेगापिक्सल का पॉपअप सेल्फी कैमरा आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाता है। इसके साथ साथ यहां पर आपको नाइट मोड का भी ऑप्शन दे दिया गया है, जिससे आप यहां पर डार्क लाइट में भी जो इमेज वगैरह कैप्चर करेंगे वो काफी ज्यादा ब्राइट होगी। लो लाइट सेंसर आपको यहाँ पर दिया गया है, जिससे आपकी जो इमेज प्रोसेसिंग और इमेज की जो क्वालिटी होगी वो काफी ज्यादा बेटर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। इसके साथ साथ अगर बात करता हूँ यहाँ पर इस smartphone की बैटरी की, तो 4000 mAh की बैटरी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। इसके साथ बात करता हूँ अगर मैं यहाँ पर इस smartphone के प्रोसेसर के बारे में, तो यहाँ पर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है वो है यहाँ पर मीडियाटेक का हेलियो P35 processor. अब सारी चीज़ें तो यहाँ पर सारे फीचर्स तो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन मैंने आपको कल वाली वीडियो में ही बताया था कि प्रोसेसर इन smartphone कंपनियों के उतने अच्छे नहीं होते हैं, जिनकी वजह से जो smartphone होते हैं वो कहीं ना कहीं डाउनग्रेड होते हैं, कहीं ना कहीं मार खा जाते हैं, कंपटीशन नहीं दे पाते हैं, जो कि एक काफ़ी अच्छे smartphone से। इसके साथ साथ अगर बात करता हूँ रैम वेरिएंट की, तो इसके बेस वेरिएंट से आपको 6 GB RAM और 128 GB storage देखने के लिए मिलती है, जो कि एक प्लस पॉइंट है। फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करते हैं तो पीछे की side rear mounted fingerprint sensor आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको फेस अनलॉक का भी ऑप्शन इस smartphone में देखने के लिए मिल जाता है। तो ओवरऑल सभी फीचर्स तो सेम है, काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पर अगर बात करता हूँ इस smartphone के प्रोसेसर के बारे में तो ये थोड़ा सा मुझे यहाँ पर डिसअपॉइंट करता है, क्योंकि प्रोसेसर थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रॉन्ग और होना चाहिए था। I think अगर यहाँ पर हेलियो P60 या फिर P70 processor होता तो काफ़ी अच्छा smartphone यहाँ पर निकल करके आ सकता था। बहरहाल दोस्तों ये थे पूरे फीचर्स यहाँ पर इस smartphone के टेक्नो के camon 15 pro की। और यहाँ पर अगर बात करता हूँ लास्ट में इस smartphone की प्राइस के बारे में, तो इसकी जो प्राइस है वो मुझे लगता है थोड़ी सी हाई यहाँ पर हो गई है। I think इसकी प्राइस और भी डाउन यहाँ पर होनी चाहिए थी। यहाँ पर इस smartphone की जो प्राइस है वो है 14,999 रुपये इस smartphone के बेस वेरिएंट के लिए। और अगर आप यहाँ पर इस smartphone को खरीदते हैं तो इसके साथ साथ आपको यहाँ पर 3,499 रुपये का एक ब्लूटूथ स्पीकर फ्री यहाँ पर दिया जाएगा। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है यहाँ पर इस smartphone के बारे में, आप मुझे यहाँ पर नीचे कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं। दोस्तों ये इस वीडियो में आशा करता हूँ थोड़ी जानकारी समझ में आ गई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कमेंट जरूर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा।